कुकिंग विद बेनजीर सिर्फ जाइका नहीं जस्बात भी असलामु अलेकूम वेलकम चु कुकिंग विद बेनजीर मैं बेनजीर हूँ और अगर आप सिंपल और आसान रेसिपीज ढूंड रहे हैं तो आप बिलकुल सही जगे पर आए हैं और अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए क्योंकि आपको हमारी रेसिपीज इंशालला बहुत पसंद आने वाली है आज हम आपको दो तरीकों के डिप्स बताएंगे पहला डिप होगा हनी लाइम मेयो डिप और दूसरा हनी मस्टर्ड सॉस दोनों ही खाने में बहुत अच्छे लगते हैं रमजान में स्टार्टरस के साथ ये बहुत अच्छे लगते हैं और आप इसे दावतों और पार्टीज वगएरा में भी सर्व कर सकते हैं बनाकर सबसे पहले हम बनाएंगे हनी लाइम मेयो डिप, उसके लिए हमने 4 टेबल स भर कर हनी डाल देंगे यहां हम दिसानों का हनी इस्तमाल कर रहे हैं इसे आप वेट लॉस के लिए भी इस्तमाल कर सकते हैं शुगर की जगे पर इस हनी का इस्तमाल करेंगे तो यह काफी हेल्दी होगा यह इम्मुनिटी भी बढ़ाता है एक टेबल स्पून भर कर दाल दिया हमने हम इस में एक टेबल स्पून नीम्मो करस भी डालेंगे एक पिंच नमक डालेंगे थोड़ी क्रेश्ट पेपर कुठी वी काली मिंच ठोड़ी दालेंगे एक चौथा ही टी स्पून, अच्छी तरह से मिलाएंगे सारी चीजों को, अगर आप मियोनीज घर पर बनाना चाहते हैं, तो हमने दो तरीकों से मियोनीज बनाना भी बताया है, हमारे चैनल पर, एक एग वाली और एक एगलेस, ये डिप खटी मीठी होती है, खाने में बहु हम इसमें एक टेबल स्पून एपल सीदा विनिगर डालेंगे, हम यहाँ पर डिसानों का आपल सीदा विनिगर यूसकर रहएं, इस विनिगर में एपल कॉंसेंट्रेट का इस्तमाल नहीं किया गया है, बल्कि आपल के जूस का इस्तमाल किया गया है, ये स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है और इसके दूसरे बहुत सारे बेनेफिट्स हैं, जो हमने दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हैं, हम इसमें दही भी डालेंगे, तो टेबल स्पून भर कर, हंकर्ड यूस किया है, हमने पानी तमाम निकाल ल कश्मीरी मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून, एक पिंच नमक, हम इसमें हनी डाल देंगे, हमने इसमें तकरीबन दो टीस्पून हनी यूस किया है, अच्छी तरह से सारी चीजों को मिला कर तियार करेंगे, अच्छी तरह से हमने मिलाया हमारा हनी मस्टर्ड डिप झाल झाल झाल